Hello guys, welcome back to our channel Corporate Kahani. तो आज मैं बात कर रहा हूँ उन कंपनीज़ की जिनका onboarding आना शुरू हो गया है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बात की थी tcs के बारे में, जिसने Joining Letter भेजना शुरू कर दिया है। काफ़ी लोगों को Joining Letter मिल गया है, कई लोग offer letter के वेट में हैं, कई लोग Joining Letter के वेट में हैं, तो उनका भी धीरे धीरे पुश हो रहा है, उनको भी जल्दी ही ज्वाइनिंग या offer letter मिल जाएगा, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइज इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ Infosys के बारे में। गाइज Infosys ने भी अब onboarding करना शुरू कर दिया है, यानी कि उन्होंने Joining Letter लोगों को भेजना शुरू कर दिया है। तो गाइज उनका जो Joining Letter आया है वो मोस्टली लाइक सितंबर के मंथ के लिए आया है, फिफ्टीन सितंबर के लिए, ट्वेंटी सितंबर, इस तरह से आया है। काफ़ी लोगों को उन्होंने मुझे बताया, लोगों ने, और मुझे अंदर की भी बात ये पता चली है कि जो लोग बेंच पर थे, जिनको प्रोजेक्ट नहीं मिल रहा था, उनमें से भी कह सकते हैं सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट लोगों को एलोकेट कर दिया गया है, यानी उनको भी प्रोजेक्ट मिल गया है। तो गाइज़ ये एक बहुत बड़ी खबर है Infosys वालों के लिए, उनको लाइक ज्वाइनिंग मिल रही है। लेकिन उनके ज्वाइनिंग के साथ एक और पॉइंट ऐड हो गया है कि उन्हें मैसूर कैंपस में ही ज्वाइनिंग मिली है, यानी उनको अब मैसूर ट्रैवल करना पड़ेगा। अब मैं बात कर रहा हूँ गाइज़ नेक्स्ट कंपनी के बारे में, वो है Wipro. Wipro ने भी अपनी ज्वाइनिंग शुरू कर दी है, onboarding शुरू कर दी है। गाइज़ Wipro का जो पिछला बैच था, जो जुलाई में जिन जिनको ज्वाइनिंग मिल गई थी, उनको लाइक उनके बारे में बताया जा रहा है कि उनका सेवेंटी टू एटी परसेंट जो बैच था उनको प्रोजेक्ट नहीं था अभी तक, उन्हें अब प्रोजेक्ट कॉल्स आ रहे हैं, कई लोगों को प्रोजेक्ट में भी एलोकेट कर दिया गया है। तो Wipro के जो टर्बो वाले हैं उनका जो लाइक ज्वाइनिंग है वो लाइक नेक्स्ट मंथ होने के बहुत सारे चांसेस हैं, क्योंकि उनके बारे में आ, कई लोगों को मेल भी आ चुका है। तो गाइज उनका टर्बो बैच जो है वो मोस्टली अब नेक्स्ट मंथ लाइक हाँ ऑनबोर्ड हो जाएगा। उसके साथ साथ जो एलीट वाले हैं उनका ज़्यादा अपडेट नहीं है, लेकिन वो भी टेंशन ना लें, उनका भी अपडेट हम मैं पता कर रहा हूँ। अगर मुझे जैसे ही जानकारी मिलेगी तो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो ये गाइज ये था Wipro. Wipro के बाद हम बात करते हैं गाइज Accenture की। Accenture ने भी काफ़ी लोगों को onboarding मेल भेजना शुरू कर दिया है। उन्होंने भी सितंबर का ही टाइम लिया है, यानी सितंबर में ही Accenture का भी onboarding होना है। तो गाइज आप देख पा रहे होंगे कि किस तरह से जो इंडियन IT है वो इफ़ेक्ट नहीं हुई है यूएस के रिसेशन से। इंडिया में लोगों की onboarding भी हो रही है, अंदर भी लोगों को पुश करके प्रोजेक्ट दिया जा रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि कितने अच्छे से कंपनी जो है अब फिर से आ, कह सकते हैं आ, मतलब स्टार्ट हो रही है, फिर से अपने अंदर के जो लाइक प्रोसेस था उसको फास्ट कर रही है। तो you can say rejuvenate होकर लोग फिर से स्टार्ट कर रहे हैं अपने प्रोजेक्ट को, काम को। तो क्लाइंट्स भी लाइक काफ़ी आ, मतलब एक्टिव हो गए हैं। तो जिसके वजह से जो प्रोजेक्ट का मसला था, जो onboarding का मसला था, वो अब कम होता जा रहा है। गाइस लंबी लिस्ट है, लंबी पूल है, आपकी नंबर आ जाए या कल आए, लेकिन आपका नंबर आएगा, तो आपको इसमें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइज़ इसी तरह से एक और कंपनी है जिसका नाम है DXC। उन्होंने भी onboarding मेल भेजना शुरू कर दिया है। काफ़ी लोगों को उन्होंने बुला लिया है, लाइक नेक्स्ट मंथ सितंबर में, तो सितंबर कह सकते हैं एक बहुत बड़ा फ्रेशर्स का हायरिंग मंथ हो रहा है, जिसमें काफ़ी फ्रेशर्स कंपनी में ज्वाइन कर रहे हैं, कंपनी में जा रहे हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। अगर सितंबर में मान लीजिए दस बीस हज़ार लोग चले ही जाते हैं, कंपनी ज्वाइन कर लेते हैं, तो आप कह समझ सकते हैं कि अक्टूबर तक फिर कुछ लाइक जो बैच पीछे पड़ा है उनको भी फिर से मौका मिल जाएगा कंपनी ज्वाइन करने का। तो इस तरह से जो ये मास जो रुका हुआ था कंपनी में घुसने के लिए, इंटर करने के लिए खड़ा था, वो अंदर जा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा न्यूज़ है आईटी के लिए और आप लोगों के लिए जो कि ज्वाइनिंग का वेट कर रहे हैं। गाइज अब मैं बात कर रहा हूँ कि आप वैसे लोगों की बात कर रहा हूँ जिनको अभी तक नहीं आया है Joining Letter, वो बहुत परेशान है। तो गाइज़ आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस रिलैक्स रहना है और एक दो काम जो है आपको करना है। गाइज़ वो काम यहाँ पर कोई यूट्यूबर या कोई भी नहीं कर सकता है, वो काम सिर्फ आप ही कर सकते हैं। वो ये कर सकते हैं गाइज़ कि आपका जो हायरिंग मैनेजर है या फिर जो भी एचआर है जिसके कांटेक्ट में आप थे, जिन्होंने आपसे बात की थी लास्ट में, उनसे आप कनेक्शन बना सकते हैं। इधर वो आप फ़ोन से बनाएं, फ़ोन करें, या फिर आप उनको ईमेल कर सकते हैं। तो कैसे भी करके उनसे ये जानकारी लेने की कोशिश करें कि is there any update on my joining, is there update, is there any update on my offer letter. इस तरह की बातें आप उनसे पूछ सकते हैं। इससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। ये अगर आप उसको दिन में दो बार भी फ़ोन कर लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। बस यही होगा वो नहीं उठाएंगे अगर उनको ज़्यादा लाइक रिडंडेंट लगेगा तो, लेकिन आपको लाइक ये नहीं होगा कि आपका offer letter रिवोक हो जाएगा या आपको कोई प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, उनसे मेल पर या फ़ोन पर अपडेट ले सकते हैं। इसके अलावा गाइज आप लिंक्डइन पर भी उस कंपनी को या फिर उस कंपनी के किसी एचआर को टैग करके पूछ सकते हैं कि what about my joining. तो इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। I think ये काफ़ी बेनिफिशियल भी है। आप अगर इस तरह से पूछेंगे तो उन पर एक प्रेशर बनेगा ताकि वो अपना जो लाइक काम है उसको थोड़ा सा फास्ट करेंगे, अपने काम को रैंप अप करेंगे। क्योंकि इससे क्या होता है, काफ़ी लोग एक साल, छः महीने, सात महीने से ज्वाइनिंग जिनको नहीं मिली है उनके बारे वो अगर इस तरह से लिंक्डइन पर लिखेंगे तो क्या होता है इस कंपनी को अपने रिपुटेशन का थोड़ा सा डर होता है। तो इससे क्या होगा फ़ायदा गाइज, आप लोगों की जो ज्वाइनिंग है वो थोड़ी सी फास्ट हो जाएगी, वो थोड़ी सी बम्प अप होगी। तो गाइज़ मैं आप लोगों से जिनको नहीं मिला है offer letter उनको मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक दो मेल ज़रूर डालें और आप लिंक्डइन पर भी जाकर लिखें ज़रूर कि गाइस कि लिंक्डइन पर भी जाकर लिखें ज़रूर कि हमें Joining Letter अभी तक नहीं मिल रहा है, it's been four months, five months, six month. इस तरह से आप लिखेंगे तो ज़रूर एक प्रेशर उन पर बनेगा। तो गाइस इस तरह से आप लाइक ये टाइम पे अपने आप को थोड़ा सा मोटिवेटेड महसूस करेंगे कि आपने कम से कम एक प्रेशर डाला, एक उनसे बात की और शायद कहीं ना कहीं ये आपके ज्वाइनिंग को बम्प अप करेगा और आपको जल्दी ज्वाइनिंग मिल सकती है। इसमें मैं ये नहीं बोलूँगा कि ऐसा हो ही सकता है, ऐसा हो ही जाएगा, ऐसा नहीं बोलूँगा। मैं बस आपको एक बता रहा हूँ कि आप एक प्रेशर बनाएंगे तो इसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा। तो गाइज़ इस तरह से आप ये टाइम को यूटिलाइज़ भी कीजिए, आप कुछ ट्रेनिंग्स कर लीजिए, वो तो ज्ञान की बातें हैं, वो सब लोग देते हैं, जिनको लेना है लेते हैं, जिनको नहीं लेना है वो नहीं लेते हैं, तो वो तो है ही गाइज़। आपको काम करना ही चाहिए, मेहनत करना ही चाहिए, आपको पढ़ना ही चाहिए, नई नई टूल्स, नई नई टेक्नोलॉजी, वो आप पे डिपेंड करता है। वो मैं बस बोल सकता हूँ एज ए सीनियर, इसके अलावा तो मैं आपको प्रेशर तो नहीं कर सकता। तो गाइज़ इस तरह से आप अप्रोच कीजिए और ये काफ़ी गुड न्यूज़ है। इन सारी कंपनीज़ ने जो बड़ी एम एन सीज़ हैं इन्होंने इस तरह से बुलाना शुरू कर दिया है, तो बाकी कंपनीज़ जो थोड़ी छोटी हैं उन्हें भी अब डर रहेगा कि अगर onboarding अगर उधर हो रही है तो कुछ कैंडिडेट्स के पास डबल ऑफ़र हैं, दो ऑफ़र हैं, तीन ऑफ़र हैं, तो क्या होगा गाइस, उन कंपनीज़ जो छोटी कंपनी है वो भी जल्दी से अपने onboarding को बढ़ाएगी ताकि लोग उधर ज्वाइन ना कर लें। तो इस तरह से जो आप टाइम आ रहा है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा टाइम साबित होगा। जिन लोगों को ज्वाइनिंग और offer letter नहीं मिला है वो लोग अब तैयार हो जाएं अपने offer letter और Joining Letter को पाने के लिए। तो ये था गाइज आज का अपडेट। मिलते हैं अगले वीडियो में और जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thanks for watching, bye bye.